Hello dear student, today I am going to explain lesson 11 air around us page number 58. Okay, point out number 3 air has different form. Air has different form. Air के पास जो होता है डिफरेंट फॉर्म होते हैं, यानी वो कई फॉर्म में होते हैं, ठीक है ना। एयर हैज़ डिफरेंट फॉर्म, हवा विभिन्न फॉर्म में होते हैं। We can feel air when it moves. First time मैं रीडिंग करूंगा, आप इसे फॉलो कीजिएगा। Okay, we can feel air when it moves. Moving air is called wind. When wind move slowly it is called breeze. When wind blow very fast it is called storm. Storm mostly comes with thunder, lightning and rain. It can even uproot trees. Uses of air. Air is useful to us in many way. We need air to breathe. Air is needed for burning. Air helps birds and aeroplane to fly. Air helps clothes to dry. Okay, अब हम चलते हैं वीडियो को एक्सप्लेन करने, ठीक है। We can feel air when it moves. We can feel, हम महसूस कर सकते हैं एयर, हवा को, व्हेन इट मूव्स, जब यह चल, चलता है। हम हवा को महसूस करते हैं जब यह चलता है, ठीक है ना। Moving air is called wind. Moving air यानी जब हवा चल रहा होता है तो उसे हम विंड कहते हैं, वायु। When wind move slowly, when wind move slowly, जब हवा धीरे चलता है, इट इज़ कॉल्ड ब्रिज, तो इसे हम ब्रिज कहते हैं। व्हेन विंड मूव स्लोली, जब हवा धीरे चलता है तो इसे हम क्या कहते हैं, breeze. Okay, when wind blow very fast, जब हवा बहुत तेज चलता है, इट इज़ कॉल्ड स्टॉर्म, तब हम इसे स्टॉर्म कहते हैं। स्टॉर्म जिसे हम आंधी भी कहते हैं, ठीक है ना। When wind blow very fast, जब हवा बहुत तेज चलता है तो it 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 is called storm, तब इसे हम आंधी कहते हैं। Storm mostly come with thunder, lightning and rain. Storm mostly, आंधी प्रायः गड़गड़ाहट के साथ, लाइटिंग चमक के साथ और वर्षा के साथ आती है। आंधी जब होती है तो अपने साथ क्या-क्या लाती है? गड़गड़ाहट, बादलों की गड़गड़ाहट, बिजली की चमक और वर्षा को लाती है। It can even uproot trees, यह पेड़ों को उखाड़ सकती हैं, यानी ये इतनी तेज होती हैं कि पेड़ों को भी जड़ से उखाड़ सकती हैं, ठीक है। Uses of air. Air is useful to us in many way.
एयर is useful, हवा यूजफुल लाभदायक है टू अस हम सभी के लिए, इन मेनी वे कई तरीकों से, हवा कई तरीकों से हम सभी के लिए लाभदायक है। We need air to breathe, we need air हमें हवा की ज़रूरत होती है टू ब्रीथ सांस लेने के लिए, हमें सांस लेने के लिए हवा की ज़रूरत होती है। एयर is needed हवा की ज़रूरत होती है फॉर बर्निंग, ठीक है ना, जला, जलने के लिए, जलाने, किसी चीज़ को जलाने के लिए या किसी वस्तु को जलने के लिए हवा की ज़रूरत होती है। जैसे लकड़ी है उसे जलने के लिए हवा की ही ज़रूरत होगी, तभी वो जल पाएगा, नहीं तो नहीं जलेगा, ठीक है। Air helps bird and aeroplane to fly, हवा मदद करता है पक्षियों का और हवाई जहाज़ का टू फ्लाई उड़ने के लिए। हवा पक्षियों और हवाई जहाज़ को उड़ने के लिए मदद करता है। Air helps cloth to dry, हवा मदद करता है कपड़ों का टू ड्राई सूखने के लिए। हवा सूख, कपड़ों को सूखने के लिए मदद करता है या कपड़ों को सुखाने के लिए मदद करता है। Air helps cloth to dry, हवा कपड़ों को सुखाने के लिए मदद करता है, ठीक है ना। तो इस वीडियो में मैंने इसका एक्सप्लेनेशन दिया, एक बार हम इसको एक बार फिर से देख लेते हैं। We can feel air when it's move, हम हवा को महसूस कर सकते हैं when it move जब यह चलता है, ठीक है। Moving air is called wind, moving air को हम विंड कहते हैं। When wind move slowly, जब हवा जो है स्लोली मूव करता है तो इसे हम ब्रिज कहते हैं। It is called breeze. When wind blow very fast, जब हवा बहुत तेज चलता है तो इसे हम क्या कहेंगे, it is called storm, तो इसे हम आंधी कहेंगे, storm. Storm mostly comes with thunder, storm आंधी गड़गड़ाहट, बादलों की चमक और वर्षा के साथ आता है। It can even uproot trees, यह पेड़ों को जड़ से उखाड़ सकता है। यूजेस ऑफ एयर, हवा का जो यूज है, ठीक है। एयर is use, यह हमारे लिए हवा जो है उसकी, वो हमारे लिए लाभदायक है, क्यों, इसको हम देखते हैं। Air is useful to us in many way, यह हमारे लिए कई तरीक़ों से लाभदायक होता है। We need air to breathe, हमें सांस लेने के लिए हवा की ज़रूरत होती है। Air is needed for burning, हवा की ज़रूरत जो होती है किसी चीज़ को जलाने में, ठीक है। Air help bird and aeroplane to fly, हवा पक्षियों को उड़ने में, एरोप्लेन को उड़ने में सहायक होता है, मदद करता है। Air helps clothes to dry, हवा जो होता है वो कपड़ों को सुखाने में मदद करता है, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में मैंने पेज नंबर 58 लेसन 11 का एक्सप्लेनेशन किया, ठीक है ना, और इसे रीडिंग किया, इसे आप फॉलो करिएगा और इससे रिलेटेड जो भी एक्सरसाइज मैं फाइंड आउट करने को आपको दूंगा उसे आप फाइंड आउट करिएगा। और जिस सबमिट सबमिशन डेट पे हम आपको देंगे उसे आप बुक में पेंसिल से फिल करके आप उसे सेंड कर दीजिएगा उसी सबमिशन डेट पर। Okay, thank you.